कि नमस्ते दोस्तों मर्बल फ्लोरिंग जितनर श्रमा में आपका स्वागत है दोस्तों देखिए आज के वीडियो में में आपको यह जो ब्लोग देख रहे हैं इसका फुल प्रोसेस कटिंग और हमारा साथ में है विने सर जो क्रिश्मार मार्बल चाहिए नमस्ते सर आज आप हमको यह जो ब्लोग है ब्लोग कटिंग वेक्यूम यह सब जनकर देंगे वीडियो में नमस्ते दोस्तों मेरा नाम है विने बाबू क्रिश्मार मार्बल बैंगलिवर से जैसे कि आप देख रहे है यह नाचुरल स्टोन है मार्बल पत्तर है यह पूरा आपको 40 कंट्री अलग अलग कंट्री से आपका माल इंपोर्ट होके आता है इसका यह पर्टिक्लर मटीरल का नाम है जाएए आयस ब्लू गुरो जो मार्बल गोहन मेतमॉर्फिक पत्तर है मार्बल में आपका नेचुरल क्रेक बहुत ज्यादा रहता है वों क्रेक को ट्रीट करना बहुत ज़रूरी है तो विने सर यह रिये जो पक्ट्ट बांद रखे हैं फिन पर्टिकलर ब्लॉक में आपका क्राग ठोड़ा ज्यादा आप देख सकते हो बड़ा-बड़ा क्रैक है तो यह क्रैक क्या खुल जयते ब्लॉक का एक का चारबाग हो जाएगा वह ना होने के लिए हम अब बांद के विदेश से इंपोर्ट करते हैं जैसा आप इस ब्लॉक में देख सकते हो यह थोड़ा मामूली सा प्राइक है तो यह वाला क्रेंकों आपको ब्लॉक को बांने का जरूरत नहीं पड़ेगा यह क्राक को कैसा ट्रीट करते हैं किसी के उपर पुरा कड़ा है मतब पूरा प्रोसेस का आपको क्वालिटी तभी दिखेगा जब यह चोड़ करेंगे उसी से आपका माल क्वालिटी बनता है दोस्तों देखिए यहां पर A to Z process है सर इसके ब्लोक के बाद में यह कौन से process पर जाता है हाँ जी यह ब्लोक जैसा आने के बाद quality control होने के बाद ब्लोक का vacuuming process होगा दिखा दीजिए साथ हाँ दोस्तों देखिए ब्लोक के बारे में साब ने बता दिया अब सेकंड जो इसका process आता है विने सरी सेकंड अपने क्या करके जैसा मैंने बताया था कि आपको marble के अंदर crack रहता है यह special process है इसका नाम है block vacuuming block vacuuming में क्या होता है ब्लॉक को जो weakness रहता है जो crack का परी उसको पूरा ढख के chemical सोक करके vacuum create करके उसको strong बनाते हैं यह हमारा उद्देशित कि जब माल cutting होता है cutting होने के टाइम आपका slap तूड़ता नहीं है हाँ जी तो यह पाइप और यह जैसे दिखिए इसका vacuum का process क्या रहता है एक को हम एक ब्लॉक रखने से पहले नीचे हमें special cover डालते हैं डालके 400 GSM का एक special fiber आता है special fiber आने के बाद इसको ब्लॉक को चारो साइड से छे साइड से लपेट देते हैं लपेटने के बाद ऊपर से जैसा यह मशीन से अपका connect होता है यह मिशीन क्या करता है कि लॉक को वाक्यूम क्रेट करता है जैसा जो हवा है वह पूरा हम खीच लेगा और यहां से आपको पूरा हम special italian epoxy डालते हैं जैसा यह हवा निकलता रहेगा वाक्यूम क्रेट होगा जैसा वाक्यूम क्रेट होगा जो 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 क्रैक से वहां पर आपका original italian epoxy जाके अंदर में उसको जैम कर देगा ताकि आपका माल कभी भी तूटे नहीं इसका उद्देश है हमारा जो आपको बुक मैच लगता है आप फिक्सिंग करने के टाइम जो दो स्लैप का जो ग्रेन मिलता है वो ग्रेन तभी मिलेगा जब आपका स्लैप टूटा पूटा नहीं हो माल ना तूटने के इसाफ़ से हम यह प्रोसेस बनाते हैं बताता हूं कि यहां पे हम ब्लॉक को पूरा स्क्वायर करते हैं अगर जयसा ब्लॉच पूरा कोना तूटा रहता हैं जिवन कि प्रफेक्ट होने के लिए ब्लॉच को चारो जगासे पूरा ड्रिस्ट कर देते हुझ तो किस लाप एकडम पर् Scientists 5 दिखता है दोस्तो ये इस का इस मिशिण का नामे गांग् सौँभ८ सर इसमें नाइट्ष रहता है जैसा हम अगरए को टरद्र आ एक स्लाइस बनाते है गांगसा मिशिन में क्या होता है जैसा आप उपर देख सकते हो यह multiple blades है blades के उपर एक छोटा-छोटा सा आपका diamond का segment रहता है अप उपर में देख सकते हो तो ग्यैंगसा मिशिन में क्या होगा यह आपका पूरा blade ऐसा घुमता रहेगा ब्लेड का मुवमेंट होता रहेगा फिर वो धीरे दीरे आपको ब्लॉक को पूरा स्लैप्स में कटिंग करके बाहर आएगा यह प्रोसेस लगबग 14 गंटा से लेके 16 गंटा में एक ट्रॉली आपका बाहर निकलेगा एक ट्रॉली में आपको 5000-6000 फूट का प्रोडक्शन नि प्रोसेस का नाम है क्वेस्ट रोबोटिक प्रोसेस जैसा आप देख सकते हो कि मार्बल स्लैप को जो एकदम पूरा क्रेक रहता है वह क्रेक वाले स्लैप को पूरा आपका 56 सक्षण कप से आपका वाइक्यूम कृट कर के हर स्लैप को पकड़ता है मापस लाइप कितना ही क्रेक रहने दीज्ञे वो crack को ये vacuum pads छोड़ने को देता नहीं है इससे advantage क्या रहेगा slab अपनी जगा से हिलता नहीं है और एकदम safely without damage हर slab का handling होता है और यहां से होने के बाद हर slab को हम next process में open में लेके जाते हैं मैं आपको दिखाता हूँ दोस्तों इसके बाद next process है हर slab को हम open में लेके जाते हैं यह special catalysis open है यह open में क्या होगा slab में जब आपका जैसा आपने पीछे मिशिन में देखा process number 4 पे जब गैंग्सव में slab करता है तो slab के ओपर पूरा पानी रहता है तो वो पानी को पूरा dry करने के लिए इस special oven में आपका slab अंदर जाता है oven में आपको controlled environment रहता है 44 degrees से लेके 52 degrees heat तक material के ओपर हम heat maintain करते है हर slab कम से कम 120 मिनिट slab के oven के अंदर रहेगा oven के अंदर जब यह slab रहेगा पानी पूरा first रूप से हर जगा से आपका पानी साफ होके बाहर आएगा because जब आप chemical डालते हो epoxy डालते हो अगर गीला रहता है slab तो epoxy कभी भी पकड़ता नहीं है तो गीला ना रहने के लिए oven में हम हर slab को भेजते हैं इसके oven के बाद में कहा जाएगा हां जी बताता हूं कि दोस्तों देखिए यह oven में से निकलके मर्मल आया है इसके बारे में थोड़ा बताई है हाँ जी सर यह हमारा गेलीलियो रोबो सिस्टम है यहाँ पर नॉर्मल ही क्या होगा जैसा आप उपर देख सकते हो उपर से इटालेन एपोक्सी आउटमेटेड रेशो के इसाब से बनके मिक्स होके यह स्पेशल नॉजल से आपको स्लैब के उपर स्प्रे होता है और यह एपोक्सी मिक्स करना बहुत ही इंपोर्टेंट आस्पेक्ट है जैसा इटालेन मैनुफेक्ट्टर हमें बोलता है कि 3 is to 1 रे आप मिक्स करके स्प्रे करता है और जो स्प्रे होने के बाद स्लैब के ओपर फैलाने के लिए यह स्पेशल गलीलियो रोबो है इसका खासियत है वी स्ट्रोक दोस्तों थोड़ा ध्यान से दिखिए जब आपका मिशीन यहां से आपको वापस जाता है वी शेप में जाता है और वापस आने के टाइम सीधा आता है यह वी स्ट्रोक में क्या होता है आपका स्लैब का हर जगा पे आपका केमिकल जो इटलेन एपोक्सी है स्पस्ट रूप से रूपता है कही पे भी आपको गैप आएगा नहीं वहला आउक हमम एप Utah को स्लैब को दाल रहे है जहा किर्टा है उस टमर हो एक को कि अदर में पूरा जितना बी स्टोन का तिक्स में सेशार यह स्लैब का 2-10 एंइम इंइंएं को 20 तिकने में पूरा इपकोड आपको शीप्र क्रेस होता है प्राद में उसको हम बोलता है अपना मैन्युल इंस्पेक्शिन प्रोसस यहां पे जो पत्तर में जो काफी साल से जो ट्रेंड एक्सपर्ट रहते हैं वो अपना नजर से जो जो चोटा मोटा क्रैक रहता है उसको वापस touch-up का काम करते है एक slab को हर जगा से चार export पूरा एकदम दिहान से आपका checking होता है checking होने के बाद जहाँ जहाँ पर आपका crack रहता है वापे पर रूप से उसको crack का filling होता है यहाँ पे filling होने के बाद next यह slab आपका accumulator cabin में जाता है यह क्या होता है accumulator आपको बताता हूँ दोस्तों यह next process है accumulator cabin का जहाँ पे क्या होगा हर slab जैसा आप सामने आप देख सकते हो वो उपर का पूरा जो trace है trace के अंदर हर slab आपको लगबग 20 मिनिट उसके slab के अंदर रहेगा accumulator cabin में क्या होगा humidity और temperature maintain होगा जिससे आपका chemical पूरा पतला हो जाता है जितना पतला होता है उतना असानी से आपको slab के अंदर आपका chemical अंदर जाता है हमारा उद्देश क्या रहता है कि slab को के अंदर जितना आसान से chemical जावे उतना आपका crack अच्छा से पकड़ता है accumulator cabin निकलने के बाद फिर यह वापस oven में जाएगा जहां पे 120 मिनिट ओवन में 52 डिग्रीज टेंपरेचर में slab को रखा जाएगा उस टेंपरेचर में epoxy का catalysis process होके पूरा crack का feeling होता है और इसके बाद में सर यहां जी मैं आप दिखाता हूँ हाँ सर अब बता ही दोड़ा देखिए इसका process का नाम है stone restoration जैसा आपका marble में crack रहता है पूरा filling होने के बाद आपको यह दुबरा stone restoration process के पास आएगा जहां पर हम क्या करते हैं एपोक्सी के अंदर इसी marble का पूरा powder बनाते हैं एकदम पतला एकदम मामुली सा powder की तरह बनाएंगे powder और epoxy mix करने के बार हर जहां जहां पर crack है वैसा छोटा छोटा crack के अंदर हम इसको stone powder और epoxy मिलाके हम उसको touch up करते हैं यह touch up होने के बाद यह slab फिर दुबारा आपका वैक्यूम दुबारा आपका oven में जाता है जैसा यह oven में जाएगा फिर यह आपका हर छोटा से छोटा crack भ अबर जाएगा हास हासरी हो बताइए देखे दोस्तों इस process में हम बोलते है grinding यह automated पेदरी नी grinding लाइन है स्पेशली मिशीन है इतली से हमने इंपोर्ट किया है जा पर हर slab को आपको पूरी तरह chemical भरने के बाद आपका grinding होता है जो छोटा-छोटा क्रेक हम भरके आपका chemical होत है उसके बाद यह मिशीन के अंदर जाने के बाद आप देख सकते हो कि यह fully automated processing line है यहाँ पे आपका आठ नो बट्टी का आपका combination से हर head में आपका माल घूमता रहता एक-एक head में एक-एक head का आपका abrasive रहेगा पहले का abrasive hard रहेगा उसके बाद जा जाके आपका soft abrasive होगा इस process में क्या होगा जो abrasive है वो stone के ओपर जो chemical है जो slab surface के ऊपर जो excess chemical है वो पूरा grind करके आपका chemical को निकालके और slab को पूरा calibrate करके even surface लेका के बाहर छोड़ता है जैसा आपने raw slab अंदर जाते दो देखा अभी मैं आपको दिखाता हूं finish slab कैसे दिखेगा जैसा दोस्तों आपने अभी जैस देखा हूआ है कि एक side से आपका पूरा slab chemical भराता और chemical भरने के बाद यह automated polishing line में grinding के ले जाएगा जब आपका slab grinding होके बाहर आएगा पूरा जो slab के उपर जो excess chemical है वो पूरा निकल के जैसा आप देखे एकडम पूरा साथ सुत्रा आपका एकडम uniform perfectly level surface आपको निकल के बाहर आएगा यह grinding में क्या होगा आपका slab calibrate होके evenness आके slab बाहर आएगा पूरा जो cracks major cracks रहता है वो feeling होके बाहर निकलता है जो छोटा मोटा crack जो बचता है जैसा मैंना अभी आपको बताया दुबारा से पूरा line process में होके बाहर आएगा फिर पूरा chemical treatment होने के बाद slab को final polishing में लेके जाए जैसा slab final polishing होगा उसका result कैसा आएगा मैं आपको अभी बताऊंगा हाँ सार अब final process के बार मताई हाँ जैसा अभी तक मैंने आपको बताया था कि marble कैसा बनता है अभी मैं आपको दिखाऊंगा पूरा processing होने के बाद आपको italian marble किस हिसाफ से दिखता है जैसा आप देख सकते हो क्रिस्मार में आपको लगबग 500 variety का italian marble आपको मिलेगा हर color का आपको collection मिलेगा और हर price का आपको collection मिलेगा जैसे इसका नाम है आपका golden atlantite और यह आपका हो गया सीसिलिया बेच और आई आपको दिखाता हूं दोस्तों को कोई color ऐसा नहीं है जो यानि मिले यह हो गया क्रीमा जैसपर और यह आपका हो गया एड्मांड बेच आई यह हो गया आपका परलाटो सिसिलिया एक्स्ट्रा और यह आपका हो गया golden परलाटो यह आपका गोल्डन नौवा इस प्रकार से हमारे पास लगबग 500 वरेटी का कलेक्शन है आप एक बार पूरा याड को आप देख सकते हैं देखे दोस्तों यह देख सकते हैं पूरे कलर और जो वीडियो है कृष्मार मार्बल का है कृष्मार मार्बल का तीन युनिट है के देख सकते हैं इस्टोक याड भी देख सकते हैं पूरा 500 टाइप के आपको यह मार्बल मिल जाएंगे और कॉलोटी में कोई कम्प्रोमाइज नहीं है 18 mm का ही है यह सभी पत्र और जैसा कि मैंने आपको वीडियो मताया था वेक्यूम का हर प्रोसेस केमिकल का तिन-तिन बार के पूरे मार्बल को यह देखिए इस्टोक देख सकते हम पूरा और अगर आपको ओनेक्स क्वार्स इनकी जरूत है तो भी आपको यहां पर अवैलेबल हो जाएंगे और दोस्तों थोड़ा ध्यान दीजे आप मार्बल का पॉलिशिंग के ओपर एक बार आप ध्यान दीजे विकॉस हमने ओरिजिनल इटालेन एपोक्सी से और रोबोटिक प्रोसेस के साथ हमने प्रोसेस किया हुआ है आपको एक भी क्रैक जैसा आप उंगली से नाकून से भ देखे 95 डिगरी तक का ग्लॉज लेवल में आपको पॉलिशिंग आएगा माने तो जो ओरिजिनल मिरर पॉलिश बोलते हैं 100 परसेंट आपको डाइमेंड मिरर पॉलिश का आपको लुक आएगा देखिए दोस्तों इधर देख सकते हैं यह देखिए आपको जो कलर चाहिए वो कलर सभी अवेलेबल है एक बार मैं वहां से आपको दिखाऊंगा वहां उफर से यह पूरा इस्टोक देख सकते हैं और यह जो वीडियो है तमिल नाडू शुलगरी का है और यहां पे देखिए स्टार्ट से फुल प्रोसेज ऑलिश होके आपको अवेलेबल हो जाएगा यह देखिए ब्लेक में चीए तो ब्लेक कभी यह पूरा इस्टोक पड़ा हुआ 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 है झाल